नमस्कार, NMF news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं खुशबू राय। 12 अक्टूबर की बात है जब मुंबई गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठा था। आप सभी को याद होगा कि बाबा सिद्दीकी को यहां पर गोलियों से भून दिया गया और उनकी मौत हो गई थी। मौत की जिम्मेदारी लॉरेंस बिश्नोई ग्रुप ने लिया और इसके बाद से लगातार सलमान खान पर भी कई सारे खबर सामने आए कि बताया जा रहा है कि लॉरेंस बिश्नोई का अगला टारगेट सलमान खान होगा। लेकिन इन सब के बीच एक पोस्ट सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा था। उस पोस्ट को आपने भी देखा होगा, मीम्स के जरिए देखा होगा, या फिर अगर आप ट्विटर चलाते हैं तब भी आपने उस पोस्ट को पढ़ा होगा जिसमें लिखा हुआ था कि लॉरेंस बिश्नोई के लिस्ट में अब अगला नाम ओवैसी और राहुल गांधी का होना चाहिए। एक बहुत बड़ा बयान था, इसे लेकर काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पर प्रतिक्रियाएं भी देखने को मिली। कोई इस पर सपोर्ट करता हुआ नजर आया तो कोई इसके अगेंस्ट में बोलता हुआ नजर आया। इन सब के बीच में आपको बता दें कि ये जो पोस्ट था वो एक उड़िया एक्टर की तरफ से किया गया था जिनका नाम है बुद्धि मतित्व मोहंती। ये शख्स है जिन्होंने अपने सोशल मीडिया पर ये पोस्ट डाला था और इस पोस्ट को डालने के बाद कुछ देर के बाद उन्होंने हालांकि डिलीट कर दिया था। लेकिन अब इन सब मामलों में एनएसयूआई ने इन पर केस दर्ज करवाया है कैपिटल थाने में, वहां पहुंचकर, और स्क्रीनशॉट भी दिया है कि क्या कुछ पूरा मामला था और ऐसे आप राहुल गांधी के बारे में नहीं बोल सकते। पूरा मामला क्या है इस पर खास जानकारी के लिए मेरे साथ मौजूद है abhishek pundir, उनसे बातचीत करते हैं। अभिषेक, क्या है पूरा मामला?
देखिए, जिस तरीके से आप देख ही रही हैं कि लॉरेंस गैंग कैसे लगातार एक्टिव है देश में, और उस दिन के बाद से शायद मुझे लगता है सलमान खान को तो लगातार लॉरेंस बिश्नोई की तरफ से धमकी दी ही जा रही थी वो काले हिरन के मामले में। लेकिन जस्टिन ट्रूडो कनाडा में बैठकर जब ये कहते हैं, एक बयान देते हैं कि हमारे यहाँ जो लोग मारे जा रहे हैं, जो भारत विरोधी लोग हैं, उसमें खालिस्तानी हरदीप सिंह निज्जर का नाम प्रमुख है, पिछले साल उसको मौत के घाट उतार दिया गया, वो हत्याएं लॉरेंस बिश्नोई गैंग के कहने पर की गई। लॉरेंस बिश्नोई के गैंग ने वो हत्याएं की हैं। हालांकि कनाडा ने जब ये बात कही तो मुझे समझ नहीं आया खुशबू कि वो आखिर बोल क्या रहे हैं। क्या उन्हें हमारी रॉ पर भरोसा नहीं है? क्या हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी पर भरोसा नहीं है कि एक गैंगस्टर जाकर भारत विरोधी लोगों को, खालिस्तानियों को वहां मारेगा? खैर वो अलग बात है। तब से लॉरेंस बिश्नोई का नाम लगातार सुर्खियों में है, चर्चा में, लोग अब जानना भी चाहते हैं कि लॉरेंस बिश्नोई आखिर है कौन। लेकिन ये जो आपने बताया मामला, उड़िया एक्टर मोहंती ने जो कुछ कहा वो क्यों कहा, उनके दिमाग में क्या कुछ रहा होगा वो तो मैं नहीं जानता, लेकिन ऐसा कहा जा रहा है लॉरेंस बिश्नोई की तरफ से, दावा, ये ऐसे दावे हैं, पुष्टि मैं नहीं करता हूं कि हमने उन लोगों को मारा है जो देश विरोधी थे। पाकिस्तान में भी पिछले साल लगभग 12 मौतें हुई, भारत विरोधी जो आतंकवादी थे भारत में, जिन्होंने विस्फोट मतलब बम धमाके किए, जो भारत के आतंकी थे पाकिस्तान में छुपे थे, उन्हें भी किसी अज्ञात लोगों ने मार दिया। और खालिस्तान कनाडा में बैठे जस्टिन जस्टिन ट्रूडो के देश में बैठे हरदीप सिंह निज्जर को भी मार दिया। तो उनका ऐसा कहना, दावा है लोगों का कि हमने देश विरोधी लोगों को मारा है, हमने किसी भी ऐसे लोग को नहीं मारा जो निर्दोष हो। और बाबा सिद्दीकी भी कोई बहुत बड़ा संत नहीं था, ऐसे दावे सोशल मीडिया पर किए गए। लेकिन अब आप यहां समझिए कि राहुल गांधी का नाम क्यों लिया गया। हो सकता है कि इसी चीज से जोड़कर जो दावा किया गया कि भारत विरोधी, देश विरोधी लोगों को मारा गया, राहुल गांधी भी विदेश में बैठकर कहते हैं कि हिंदुस्तान में केरोसिन छिड़का हुआ है और कि बस सिर्फ चिंगारी लगाने की देर है। राहुल गांधी विदेश में बैठकर कहते हैं कि सिख पगड़ी बांध पाएंगे, कड़ा कड़ा अपने हाथ में पहन पाएंगे, अपनी दस्तार रख पाएंगे या नहीं रख पाएंगे, हम इस चीज की लड़ाई लड़ रहे हैं। भारत में एससी को, एसटी को उनका अधिकार नहीं मिल रहा है, भारत में जातिगत जनगणना होनी चाहिए। विदेशों में बैठकर कहते हैं खुशबू ये बात कि भारत का जो न्यायपालिका है उस पर आरएसएस का कब्जा है, उस पर बीजेपी का कब्जा है। ऐसे बयान राहुल गांधी अक्सर देते हैं, जिन्हें बहुत सारे लोग इस देश का एक बड़ा तबका देश विरोधी बयान राहुल गांधी का मानता है। और बीजेपी के एक मंत्री ने तो राहुल गांधी की सांसदी को ही रद्द करने की मांग कर दी थी, उनसे लीडर ऑफ अपोजिशन का पद तक लेने की बात कर दी थी। आप देखिए इस देश में राहुल गांधी के खिलाफ दलित समाज आंदोलन करता है, सड़क पर उतरता है कि आपने दलितों के खिलाफ विदेशों में बैठकर ऐसा बयान दे क्यों दिया। जूता मार आंदोलन चलता है राहुल गांधी के खिलाफ इस देश में। सिख समाज राहुल गांधी का पुतला जलाता है कि आपने विदेश में बैठकर हमारे खिलाफ ऐसी बात क्यों कह दी, जबकि उन्नीस सौ चौरासी में सिखों का नरसंहार करने वाली यही कांग्रेस पार्टी थी, जब सिखों के गले में टायर डालकर उन्हें जलाया गया था, नरसंहार किया गया था, माओ ने अपने बच्चों के केश काट दिए थे जिससे ना पता चले कि ये बच्चा सिख है, किसी को नहीं बख्शा गया। वो राहुल गांधी आज विदेश में बैठकर ये कर कह रहे हैं कि हम सिखों की लड़ाई देश में लड़ रहे हैं। तो हो सकता है कि ऐसी कोई बात सोचकर मुस्लिम भी राहुल गांधी के खिलाफ हैं। जम्मू कश्मीर में क्या हुआ, अभी विधानसभा का चुनाव हुआ तो उमर अब्दुल्ला ने मना कर दिया कि आप कश्मीर में प्रचार मत करिए, आप कश्मीर में प्रचार करने करके कर क्या रहे हैं, आप जम्मू में जाकर प्रचार करिए। लेकिन राहुल गांधी जवाब तो अक्सर तुष्टिकरण से प्रभावित होकर देते हैं, जो मुस्लिमों को खुश करें ऐसे बयान देते हैं। लोग तो अब कहने भी लगे कि जो कांग्रेस पार्टी है वो मुस्लिमों की पार्टी है, जिन्ना वाली पार्टी बनने लगी है, उस तरफ मुस्लिम लीग की तरफ बनने की तरफ कांग्रेस पार्टी जा रही है, ऐसी बातें कहते हैं लोग, ऐसी चर्चा हिंदुस्तान का आम आदमी करता है। तो हो सकता है कि यही सब बातें सोचकर जो उड़िया एक्टर का आपने नाम लिया मोहंती, उन्होंने ये हो सकता है पोस्ट किया। हालांकि उसके बाद उन्होंने माफी भी मांगी। माफी में क्या कुछ कहा वो आप दर्शकों को बताइए।
बिल्कुल, यहाँ पर अपने दर्शकों को बताना चाहूंगी कि उन्होंने फेसबुक पर एक और पोस्ट किया। पहला पोस्ट ये था कि इसराइल के पास मोसाद है, यूएस के पास सीआईए है और इंडिया के पास लॉरेंस बिश्नोई है। ये पूरा पोस्ट था। उसके बाद उन्होंने लिखा था, मोहंती ने अपने आगे पोस्ट में लिखा था कि अब लिस्ट में जो नेक्स्ट नाम है वो ओवैसी और राहुल गांधी का होना चाहिए और इसी को लेकर के पूरा मामला है और इस मामले को लेकर अब शिकायत दर्ज करा दी गई है। हालांकि एक और पोस्ट उनके तरफ से डाला गया जिसमें उन्होंने माफी भी मांगी और माफी मांगते हुए उन्होंने लिखा अपने फेसबुक पर कि राहुल गांधी जी के बारे में मेरी पहली पोस्ट का उद्देश्य उन्हें निशाना बनाना, नुकसान पहुंचाना या किसी भी तरह से उनका अपमान करना नहीं था, ना ही उनके खिलाफ कुछ लिखना था। अनजाने में मैंने किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाई है तो मेरा ये इरादा नहीं था, मैं तहे दिल से माफ़ी मांगता हूं। पहले वो पोस्ट करते हैं कि लिस्ट में जो नेक्स्ट नाम है वो राहुल गांधी ओवैसी का होना चाहिए। उसके बाद जब उन पर केस दर्ज हो जाता है तो फिर अपने बयानों से बदल जाते हैं, अपने नया पोस्ट डाल देते हैं और बोलते हैं कि किसी को, किसी की भावनाओं को आहत करने का उनका इरादा नहीं था और मैं माफ़ी मांगता हूं। आखिर क्या चल रहा है, किन किन वजहों से उन्होंने डाला था? क्या उन्हें पॉपुलैरिटी चाहिए थी, क्योंकि है तो वो एक्टर।
हाँ, हो सकता है पब्लिसिटी स्टंट के लिए भी किया हो, क्योंकि उड़िया एक्टर हैं तो राहुल गांधी ने भी इस बार जो मेहनत की है, दो पदयात्राएं भी निकाली हैं, भारत जोड़ो यात्राएं दो निकाली हैं और बहुत ज्यादा मेहनत भी उन्होंने की है। इसी वजह से बावन से निन्यानवे तक तो पहुंचे हैं, तो जाहिर सी बात है उनका भी वोट बैंक बढ़ा है, कहीं ना कहीं उनसे भी लोग जुड़े हुए हैं ही।
हम्म हम्म
भले ही वो इस बार सरकार नहीं बना पाए और बीजेपी का दावा ऐसा है कि अगली बार भी सरकार नहीं बना पाएंगे। और जिस तरीके से विधानसभा चुनाव में, लोकसभा चुनाव के बाद हरियाणा में आपने देखा, महाराष्ट्र में देख लीजिए, झारखंड में भी बुरा ही हाल है, तो उस हिसाब से लगता भी नहीं है कि आगे क्या कुछ होगा, वो चुनाव बताएंगे, जनता बताएंगे। लेकिन पब्लिसिटी स्टंट हो सकता है, उस बात से बिल्कुल भी इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि राहुल गांधी एक बड़ा नाम है, अब तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन है। किसी मामले में, विवादास्पद मामले में राहुल गांधी का नाम अगर जुड़ता है तो जाहिर सी बात है वो मामला हाईलाइट तो जरूर होगा। मोहंती के नाम को लोग सर्च करेंगे, बात करेंगे और देखेंगे आखिर कौन है मोहंती। और बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो उनकी सोच से प्रभावित होंगे, क्योंकि इस देश में गांधी को मानने वाले भी हैं, गोडसे को मानने वाले भी हैं।
और ऐसा हो भी रहा है कार्तिक, बिल्कुल ऐसा हो भी रहा है। जब ये पोस्ट हमने खुद ही देखा था, हम खुद सोशल मीडिया यूजर है और हमने जब वो पोस्ट देखा तो उसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लॉरेंस बिश्नोई जो कि एक आरोपी है उसे जेल में बंद रखा गया है, बावजूद इसके वो इतना बड़ा गैंग चला रहा है और गैंग चलाने के बाद भी लोग ऐसे हैं जो उनका सपो, उसका सपोर्ट करते हुए नजर आए थे। तो ये बात सही है कि इस पूरे पोस्ट पर मोहंती के पास बहुत सारे मैसेजेस गए होंगे जो इसका सपोर्ट कर रहे होंगे,
सपोर्ट कर रहे होंगे, बहुत सारे थ्रेट्स भी गए होंगे, क्योंकि एक तो लॉरेंस बिश्नोई इस वक्त हाई ट्रेंडिंग का मुद्दा है, राहुल गांधी हर वक्त जो है वो ट्रेंडिंग में रहते हैं, राहुल गांधी की चर्चा रहती है, सलमान खान को धमकी दी हुई है, ट्रूडो ने नाम ले दिया लॉरेंस बिश्नोई का, तो लॉरेंस बिश्नोई इस वक्त एक बहुत बड़ा मतलब कहें कि जो लोग जिसके बारे में लोग जानना चाहते हैं, आखिर लॉरेंस बिश्नोई चाहता क्या है, क्यों कर रहा है, क्या कर रहा है, क्या वाकई में रो का एजेंट के तौर पर काम कर रहा है, क्या रो वाकई में उससे काम करवा रही है?
हम्म। और और बिल्कुल।
जी
और अगर ऐसा भी होता है कि मोहंती जो है वो पहले से सोशल मीडिया पर इस तरीके से एक्टिव होते हैं, जैसे दूसरे एक्टर्स हैं जो हर एक बात पर अपनी प्रतिक्रिया देते हैं, अपनी बातों को रखते हैं, वैसा भी नहीं है। अचानक से एक पोस्ट आता है और उसमें वो लॉरेंस बिश्नोई को हीरो बना देते हैं, फिर दूसरे पोस्ट में उनसे माफ़ी मांग लेते हैं। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये पब्लिसिटी स्टंट का ही पूरा मामला है, पब्लिसिटी स्टंट के लिए उन्होंने शायद ऐसा कुछ किया होगा।
हाँ बिल्कुल इनकार नहीं किया जा सकता खुशबू। बाकी जो कुछ इस मामले में अभी तो उन्होंने माफी मांग ली है, एनएसयूआई की तरफ से शिकायत दर्ज करवाई थी, अब क्या कुछ होगा इस मामले में वो देखना होगा, क्या कुछ इस मामले में अपडेट निकल कर आते हैं।
बिल्कुल, जो भी होगा वो हम अपने दर्शकों तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल इस खास डिस्कशन में बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।